Hello friends, welcome to study tricks. इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं Ncert Saar Sangrah बुक को, जो कि महेश कुमार बड़वाल द्वारा लिखी गई है। तो आज हम डिस्कस करेंगे जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी का पार्ट नंबर वन। इससे पहले हमने फिजिक्स और केमिस्ट्री के इसी पार्ट के इसी बुक के सारे पार्ट्स ख़त्म कर दिए हैं। अगर आप लोगों ने उन्हें नहीं देखा है तो चैनल पर प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ से जाकर उन्हें देख सकते हैं। दोस्तों, आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो और फास्टेस्ट तरीके से रिवीजन करना चाहते हैं वन लाइनर क्वेश्चन के थ्रू, तो इस बुक से आप कर सकते हैं। ये बुक आपके लिए बेस्ट रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले जीव विज्ञान की प्रमुख उपशाखाएं दी गई हैं, ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी। पहला क्वेश्चन है, विटीकल्चर के द्वारा क्या उत्पादित होता है? तो क्या उत्पादित होता है? अंगूर। अगला पॉइंट दिया गया है, जेरोंटोलॉजी के अंतर्गत वृद्धावस्था एवं आयु वृद्धि के प्रभाव के विषय का अध्ययन किया जाता है। आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, वर्मीकल्चर में कौन सा कीट प्रयुक्त होता है? कौन सा होता है? केंचुआ। अगला क्वेश्चन है, पेडोलॉजी के अंतर्गत किसका वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है? किसका करते हैं? मृदा यानी कि मिट्टी का। अगला क्वेश्चन है, फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? एंथोलॉजी। आप इसे भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट है, कीटों कीटों का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? तो क्या कहते हैं इसे हम? एंटोमोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या एवं मानव जाति के आंकड़ों का अध्ययन को क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? जनगिनती या डेमोग्राफी। नेक्स्ट है हमारा जीवाश्म वनस्पति या पिलियो बॉटनी के अंतर्गत पादप जीवाश्म या फॉसिल फ्यूल का फॉसिल प्लांट्स का अध्ययन किया जाता है। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे। हो सकता है आपको दिखाई ना देता हो, बड़ा कर देता हूँ थोड़ा। नेक्स्ट है हमारा विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? एथनोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, सब्जी का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? ओरोलिकल्चर के। अगला क्वेश्चन है, अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? ऑस्टियोलॉजी। अगला है, सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना क्या कहलाता है? क्या कहते हैं हम इसे? सर्पेंटोलॉजी। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है? मृदाविहीन पादप संवर्धन से। अगला क्वेश्चन है, जंतु विज्ञान यानी जूलॉजी के अंतर्गत किन जंतु का अध्ययन किया जाता है? तो किसका करते हैं? जीवित एवं मृत दोनों प्रकार के जंतुओं का। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं, आपको नेक्स्ट दिया गया जीव विज्ञान की विभिन्न शाखाओं के जनक। तो सबसे पहला है जंतु विज्ञान, इसके जनक कौन कहलाते हैं? अरस्तु।
अगला है वनस्पति विज्ञान यानी बॉटनी, तो इसके जनक क्या कौन कहलाते हैं? थियोफ्रेस्टस। अगला है सूक्ष्म विज्ञान यानी माइक्रोबायोलॉजी, तो इसके जनक हैं लुई पास्चर। अगला है जीवाणु विज्ञान यानी कि बैक्टीरियोलॉजी, इसके जनक कौन कहलाते हैं? रॉबर्ट कोच। अगला है प्रतिरक्षी विज्ञान यानी कि इम्यूनोलॉजी, तो इसके जनक कौन है? Edward Jenner. नेक्स्ट है वर्गिकी यानी कि वर्गीकरण विज्ञान जिसे हम टैक्सोनॉमी बोलते हैं, तो इसके जनक कौन है? Carolus Linnaeus. नेक्स्ट है रुधिर परिसंचरण तंत्र यानी कि ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम, तो इसके जो जनक हैं विलियम हार्वे। अगला है कोशिका विज्ञान यानी कि साइटोलॉजी, तो इसके जनक कौन है यानी खोजकर्ता कौन है? रॉबर्ट हुक। अगला है उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन, तो इसकी खोज होंगो दो ब्रिज द्वारा की गई थी, आप इसे भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है हमारा कवक विज्ञान यानी माइक माइकोलॉजी, तो इसकी किसने की थी? एंटन डी बेरी ने, तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला हमारा पादप शरीर क्रिया विज्ञान के जनक, तो कौन है? Stephen Hales. नेक्स्ट है आधुनिक वनस्पति विज्ञान, तो यानी मॉडर्न बॉटनी, तो इसके भी जनक कौन है? कॉरलिस लीनियस। अगला है रुद्रवर्ग यानी ब्लड ग्रुप के जो जनक है कौन है? कार्ल लैंड लैंडस्टीनर। नेक्स्ट है अंतःस्रावी विज्ञान इंडोक्रिनोलॉजी, तो इसके हैं थॉमस एल्वा एडिसन। अगला है अनुवांशिकी यानी जेनेटिक्स, तो इसके कौन है? Gregor John Mendel. अगला है अनुवांशिकी, आधुनिक अनुवांशिकी यानी कि मॉडर्न जेनेटिक्स, तो इसके कौन है? T H Morgan. तो ऐसे क्वेश्चन आपसे बहुत पूछे जा सकते हैं। अगला है भारतीय वनस्पति पुरा वनस्पति विज्ञान, तो इसके कौन है? बीरबल साहनी। अगला है अनुवांशिकी अभियांत्रिकी यानी कि जेनेटिक जेनेटिक इंजीनियरिंग, तो इसके कौन है? पॉल बर्ग। अगला है शैवाल विज्ञान फाइकोलॉजी, तो इसके कौन है? William Henry Harvey. अगला है भारतीय शैवाल विज्ञान, तो इंडियन फाइकोलॉजी, तो इसके कौन है? M O P Iyengar, तो आप इनको भी ध्यान रखेंगे। अगला है भारतीय पारिस्थितिकी यानी इंडियन इकोलॉजी, तो इसके कौन है? रामदेव मिश्रा। अगला है औषधि विज्ञान, तो इसके कौन है? हिप्पोक्रेटस, तो आप इनको भी, इनके नाम को भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट है सूक्ष्मदर्शी माइक्रोस्कोपी, तो इसके कौन है? एंटोनी बे बॉन लिहुनॉक। अगला है जीन चिकित्सा यानी जीन थेरेपी, तो इसके कौन है? एंडरसन, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट दिया गया है जंतु विज्ञान जीव विज्ञान की एक शाखा है। अरस्तु को जंतु विज्ञान का जनक यानी फादर ऑफ जूलॉजी कहा जाता है, तो इस पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आपको वनस्पति विज्ञान की प्रमुख शाखाएं दी गई हैं, तो इनके बारे में भी देख लेते हैं।
तो सबसे पहला है घास विज्ञान, तो घासों के अध्ययन का पालन। अगला है एल्गोलॉजी, तो शैवालों का अध्ययन। अगला है एनाटॉमी, तो आंतरिक संरचना का अध्ययन। अगला है एंथोलॉजी, पुष्पों का अध्ययन। जीवाणु विज्ञान यानी बैक्टीरियोलॉजी, जीवाणुओं का अध्ययन। अगला है बेरियोलॉजी, तो ब्रोफाइटा का अध्ययन। अगला है कैसडोलॉजी, तो पादप रोगजन्य गांठों या पादप कैंसर के अध्ययन। अगला है डेंड्रोक्रोनोलॉजी, तो वृक्षों की आयु का अध्ययन। अगला है डेंड्रोलॉजी, तो वृक्षों और झाड़ियों के अध्ययन। अगला है इकोलॉजी, तो पौधों के वातावरण के संबंध का अध्ययन। अगला है इकोनॉमिक बॉटनी, तो आर्थिक महत्व के पौधों का अध्ययन। अगला है एथनो बॉटनी, तो आदिवासियों द्वारा पादपों के उपयोग का अध्ययन। अगला है फॉरेस्ट्री, तो वनों का अध्ययन इसमें हम करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं एक्सोबायोलॉजी, अन्य ग्रहों से संबंधित जीवों का की उपस्थिति का अध्ययन। अगला है जेनेटिक इंजीनियरिंग, तो इसका कृत्रिम जीन्स के निर्माण स्थानांतरण का अध्ययन। अगला है लाइकेनोलॉजी, तो लाइकेन्स का अध्ययन। अगला है माइक्रोबायोलॉजी, सूक्ष्म जीवों का अध्ययन हम इसमें करते हैं। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया है माइकोलॉजी, तो कवकों के वैज्ञानिक अध्ययन। अगला है माइकोस्पेल्मोलॉजी, तो माइक्रो माइक्रोप्लाज्मा द्वारा वैज्ञानिक अध्ययन। अगला है निमोटोलॉजी, तो निमोटाइस के पौधों के साथ संबंधों का अध्ययन। अगला है पेलियो पेलियो बॉटनी, तो पादप जीवाश्मों का अध्ययन। अगला है पेलिनोलॉजी, तो वर्गकणों का अध्ययन। अगला है पैथोलॉजी, पादप रोगों का उपचार व अध्ययन। अगला है पैरासीटोलॉजी, तो पोषक तथा परजीवियों के संबंधों का अध्ययन। अगला है फार्मेकोलॉजी, तो औषधियों पादपों का अध्ययन। अगला है फिजियोलॉजी, विभिन्न पादप को के जैविक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं हम इसमें। नेक्स्ट हमारा टेरिडोलॉजी, तो इसमें हम टेरिडोफाइट्स का अध्ययन करते हैं। अगला है फाइटोजियोग्राफी, तो पौधों के वितरण व उसके कारणों का अध्ययन हम इसमें करते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया है स्पेस बायोलॉजी, तो अंतरिक्ष तथा वायुमंडल में स्थित पादपों का अध्ययन करते हैं। अगला है स्पर्मोलॉजी, तो बीजों का अध्ययन। अगला है हेलियोथेरेपी, तो सूर्य के प्रभाव में चिकित्सा करने के प्रक्रिया को कहते हैं हम इसे हेलियोथेरेपी। अगला है हाइड्रोपोनिक्स, तो इस शाखा के अंतर्गत ऊन संवर्धन का अध्ययन किया जाता है, ऊन संवर्धन का, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। चलिए कुछ और देखते हैं। अगला है एनाटॉमी, तो विच्छेदन के द्वारा शरीर एवं विभिन्न अंगों की रचना का प्रदर्शन करना। अगला एंथ्रोपोलॉजी, तो मानव जाति की सांस्कृतिक विकास का अध्ययन करते हैं। अगला इकोलॉजी, तो जैविक एवं अजैविक वातावरण से जीवों के विभिन्न संबंधों का अध्ययन। अगला एंड्रोक्रोनोलॉजी, तो अंतःस्रावी तंत्रों का अध्ययन करते हैं। अगला है एम्ब्रियोलॉजी, तो भ्रूणीय संवर्धन का अध्ययन करते हैं। अगला है एंजाइ एंजाइमोलॉजी, उत्प्रेरकों का अध्ययन करते हैं। अगला है एंटोमोलॉजी, तो कीट पतंगों का अध्ययन इसके अंतर्गत करते हैं। नेक्स्ट है हमारा जेनेटिक्स, तो जीवों के अनुवांशिक लक्षण एवं इनकी वंशगति का अध्ययन करते हैं।
नेक्स्ट हमारा हीमेटोलॉजी, तो रुधिर और रुधिर संबंधी रोगों का अध्ययन करते हैं। अगला है हार्पेटोलॉजी, तो उभयचरों एवं सरीसृपों का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट हमारा मैमेलोजी, मैमेलोलॉजी, तो स्तनधारियों का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट हमारा माइक्रोबायोलॉजी, तो अति सूक्ष्म जीवों का अध्ययन इसमें हम करते हैं। नेक्स्ट हमारा न्यूरोलॉजी, तो तंत्र का तंत्र का अध्ययन करते हैं। अगला ओडोंटोलॉजी, दंत विज्ञान संबंधी अध्ययन करते हैं इसमें। अगला एनोथोलॉजी, तो पक्षियों का अध्ययन किया जाता है इसमें। नेक्स्ट हमारा पैथोलॉजी, तो रोग प्रकृति, लक्षणों एवं कारणों का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट हमारा रेडियोलॉजी, जीवों पर विकिरण प्रभाव का अध्ययन इसमें हम करते हैं। नेक्स्ट हमारा टैक्सोनॉमी, तो जीव जातियों के नामकरण वर्गीकरण का अध्ययन इसमें हम करते हैं। अगला पॉइंट है आयु वृद्धि के साथ जीवों में होने वाले परिवर्तन का अध्ययन जरा विज्ञान या जेरेंटोलॉजी कहलाता है, जेरेंटोलॉजी जो है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया है जीवन की उत्पत्ति संबंधित प्रमुख सिद्धांत एवं जैव विकास से रिलेटेड क्वेश्चन। तो एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है जीव विज्ञान एवोल्यूशन को सर्वप्रथम किसने परिभाषित किया था? तो किसने किया था? जी Jean Baptiste and de Lamarck ने। अगला क्वेश्चन है वैज्ञानिकों ने आधुनिक मनुष्य का अंतिम पूर्वज किसे माना जाता है? तो किसे माना है? क्रो-मैग्नोन मानव को। आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट है वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम लगभग दो अरब वर्ष पूर्व माना जाता है। आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है विकासवाद का सिद्धांत यानी कि थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन किसने प्रतिपादित किया? तो किसने किया था? चार्ल्स डार्विन ने। अगला क्वेश्चन है विकास का मुख्य कारक क्या है? तो क्या है? प्राकृतिक वरण यानी कि नेचुरल सिलेक्शन। अगला क्वेश्चन है विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत यानी कि mutation of theory of evolution का प्रतिपादन किसने किया था? होंगड्यू ड्यूब्रिज ने। तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट दिया गया है हमारा आर्कियो पे आर्कियोप्टेरिक्स जुरासिक युग का सबसे प्राचीन पक्षी है जो सरीसृप पक्षी वर्ग के मध्य की कड़ी है। इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हमारा मैमथ किस जीव का पूर्वज है? तो किसका है? हाथी का। अगला क्वेश्चन है पृथ्वी पर सबसे पहले किस जीव की उत्पत्ति मानी जाती है? तो किसकी मानी जाती है? नील हरित शैवाल यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी की। अगला क्वेश्चन है शीत ऋतु में पशुओं की प्रसुप्ति काल डोर्मो डोरमेंसी पीरियड्स को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? हाइबरनेशन। अगला क्वेश्चन है किस जीव में स्नायु तंत्र यानी कि नर्वस सिस्टम तो होता है परंतु मस्तिष्क नहीं होता है? तो किसमें नहीं होता है? तारामीन यानी कि स्टार फिश में। अगला क्वेश्चन है जीवाणुओं में किस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं? तो जीवाणुओं में किस प्रकार के राइबोसोम्स पाए जाते हैं? सत्तर एस राइबोसोम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट पॉइंट, डायनासोर सरीसृप रेप्टाइल वर्ग में आते थे जिनका उदय मेसोजोइक युग में हुआ था। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन है हमारा, नील हरित शैवाल जीवाणु तथा कवक में लवक नहीं पाए जाते हैं, बल्कि लोमली के आकार की कौन सी रचना पाई जाती है? कौन सी पाई जाती है? क्रोमो क्रेमेटोफोर्स। अगला क्वेश्चन है हमारा, किन पौधों में जाइलम वाहिकाओं यानी जाइलम वेसल्स का अभाव होता है? किसमें होता है? अनावृतबीजी एवं टेरिडोफाइट्स में। आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट यही देख लेते हैं, मानव हृदय का बाएं निलय प्रकोष्ठ पूर्णतः ऑक्सीकृत रक्त की महाधमनी में और संपूर्ण शरीर में भेजता है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, पांच जगत वर्गीकरण फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसने प्रस्तुत किया था? किसने किया था? विटकर ने। अगला क्वेश्चन है, जंपिंग सी जीन की खोज किसने की थी? किसने की थी? मेक क्लिंट क्लिंटॉक ने। अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्षार डीएनए तथा आरएनए दोनों में पाया जाता है? तो एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन। अगला क्वेश्चन है, ऐसे कौन से उड़ने वाले जीव हैं जो पक्षी वर्ग में नहीं आते हैं? तो कौन से नहीं आते हैं? चमगादड़। नेक्स्ट हमारा चमगादड़ बैट को उड़ने की कीट एवं क्षमता होते हुए भी पक्षी वर्ग के अंतर्गत नहीं शामिल किया गया है, बल्कि इसे स्तनपायी वर्ग में सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो समूह जिस जिसके जंतु प्रायः रात्रिचर या नेक्टोरल होते हैं, तो मच्छर, चमगादड़ एवं उल्लू, ये लोग रात में जागते हैं। तो आपके सामने नेक्स्ट है कुछ साधारण नाम और उनके वैज्ञानिक नाम। तो सबसे पहले मानव, मानव का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? होमोसेपियंस, ध्यान रखना है, पता ही होगा। नेक्स्ट है तेंदुआ, तेंदुआ का क्या होता है? पैंथेरा पाइडर पाइडस। नेक्स्ट है बाघ, तो पैंथेरा टिग्रिस। नेक्स्ट है शेर, शेर का क्या होता है? पैंथेरा लियो। नेक्स्ट है मटर, मटर पाइसम स्टाइबम। बिल्ली, बिल्ली क्या होता है? फेलिस कैटस। नेक्स्ट है मेंढक, मेंढक का होता है राना टिग्राना। नेक्स्ट है धान, धान का क्या होता है? ओराइजा स्टाइबा। नेक्स्ट है सरसों, तो सरसों क्या होता है? ब्रेसिका कंप्रेस्टिक्स। नेक्स्ट है चना, चना क्या होता है? सिसर एरिइटिनम। तो आप इन सबको ध्यान रखेंगे। चलिए कुछ और देख लेते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट चना हो गया। गेहूँ, गेहूँ का क्या होता है? ट्रिकम एस्टिवम। नेक्स्ट है गाय, तो गाय, गाय का क्या होता है? बॉस इंडिकस। अगला है आम, तो आम का क्या होता है? मैंगीफेरा इंडिका। तो ये वैज्ञानिक नाम है जिन्हें आप ध्यान रखेंगे, हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन इससे पूछें। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक एवं अप्रकाशिक अभिक्रिया क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होती है? तो कहाँ होती है? क्रमशः ग्रेना एवं स्ट्रोमा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोलास्का संघ के कुछ जंतुओं में नीले तत्व या हरे रंग का रक्त किसके कारण होता है? तो किसके कारण होता है? हीमो हीमोसाइनिन के कारण। ऑप्शन इसमें ध्यान रखेंगे आप इसे। चलिए और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं।
कवकों और उच्चतर पौधों की जड़ों में कौन सा मध्य कौन सा कार्यात्मक सहचार्य पाया जाता है? तो कौन सा पाया जाता है? कवक मूल। आप इसे ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, ईस्ट और मशरूम किस प्रकार के जीव हैं? तो किस प्रकार के? फंगई या फफूंद के। अगला है, कपास में पाए जाने वाला प्रमुख घटक कौन सा है? तो कौन सा होता है? सेल्यूलोज। नेक्स्ट है, लाइकेन किससे निर्मित होता है? तो लाइकेन किससे निर्मित होता है? कवकों एवं शैवालों, फंगी या फंगी और एल्गी से। अगला क्वेश्चन है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे के सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? तो कौन सा है? पुष्प। अगला क्वेश्चन है, क्लोरोफिल के निर्माण में कौन सा तत्व महत्वपूर्ण होता है? तो कौन सा होता है? मैग्नीशियम। आपको इसे भी ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अधिकांश कीट किसके द्वारा श्वसन करते हैं? तो किसके द्वारा करते हैं? वातक द्वारा, यानी कि ट्रैकिया के द्वारा। अगला पॉइंट दिया गया है, कोनैन आवृतबीजी पादप एंजियोस्पर्मेटिक प्लांट का उदाहरण है जो सिनकोना नामक पादप की छाल से प्राप्त होता है तथा ये मलेरिया के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसे आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बहुत पूछते हैं। अगला, सेब में पाए जाने वाला लाल रंग किसके कारण होता है? तो किसके कारण होता है? एंथोसाइनिन के। नेक्स्ट है, टमाटर में लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो लाइकोपिन की उपस्थिति के कारण। अगला क्वेश्चन है, शहतूत का फल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो क्या है? सोरोसिस। अगला क्वेश्चन है, सर्पों की विष ग्रंथियां यानी वेनम ग्लैंड्स किसके समांग होमोलोजियस हैं? तो किसके? कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के। तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, निम्पेथिस खासियाना पिक्चर प्लांट नामक पौधा मुख्यतः भारत में किस राज्य में पाया जाता है? भारत के किस राज्य में पाया जाता है? मेघालय में। अगला क्वेश्चन है, चट्टानों पर उगने वाला पादप क्या कहलाते हैं? तो क्या कहलाते हैं? शैलोद्भिद। अगला पॉइंट दिया गया है, पिक्चर प्लांट कीटभक्षी पादप के अंतर्गत आता है। इसकी पत्तियां पर्ण फलक घट या घड़े के रूपांतरित हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा प्राणी अपनी आंत यानी इंटेस्टाइन में जल संग्रह करता है? तो कौन करता है? ऊंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी अकशेरुकी जीव कौन सा है? तो कौन सा है? कोलोसल स्क्विड। आप इसको ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। तो दिया गया है हमारा, लाल फलों को किस शाखा के अंतर्गत रखा जाता है? लीची के फलों को किस शाखा के अंतर्गत रखा जाता है? तो किस शाखा के अंतर्गत रखते हैं? एक बीजी बेरी के। नेक्स्ट पॉइंट दिया गया है, हल्दी पौधे के तने स्टेम से प्राप्त होती है। इसके खाने वाला हिस्सा प्रकंद कहलाता है। इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, लाल मिर्च किसकी उपस्थिति के कारण तीखी होती है? किसके कारण होती है? कैप्सिसिन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा स्तनपायी जीव कौन सा है? तो कौन सा? व्हेल। अगला क्वेश्चन है, रेशम का कीट सिल्क वॉर्म अपने जीवन काल में किस अवस्था में वाणिज्यिक तंतु या कॉमर्शियल फाइबर उत्पन्न करता है? तो किस अवस्था में करता है? वह अवस्था कहलाती है प्यूपा। आपको इसे ध्यान रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। अगला है, गर्म रुधिर वाले वार्म ब्लडेड या समतापी आइसोथर्मल जंतु के शरीर का तापमान कितना होता है, आपको ये बताना है। तो कितना होता है? इनका एक समान तापमान रहता है, कोई तापमान में परिवर्तन नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, समुद्री घोड़ा सी हॉर्स किस प्रकार की जीव का उदाहरण है? तो किसका है? मछली का। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सा स्तनपायी जो अंडे देता है बच्चे नहीं? तो कौन देता है? इकिडना। अगला क्वेश्चन पॉइंट, जानने की इच्छा प्रकट करना तथा गूढ़ चिंतन मनन करना मनुष्य को बानर गुणों से अलग करता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी कौन सी कोशिका कौन सी है? शुक्राणु। अगला क्वेश्चन है, सील किस वर्ग का प्राणी है? तो किसका है? स्तनपायी। आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, कौर किस पेड़ से प्राप्त होती है? किससे होती है? कोयकर से। अगला क्वेश्चन है, डॉल्फिन किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? स्तनपायी। अगला क्वेश्चन है, अफीम मॉर्फिन पोस्ते के पौधे के अधपके फल से प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन्ने के रोपण में किस भाग किस भाग का प्रयोग करते हैं? किसके करते हैं? तने का। लहसुन की गंध, द स्मेल ऑफ गार्लिक का कारण क्या है? सल्फर की यौगिक की उपस्थिति का होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क जलवायु में अनुकूलित पेड़ पौधों में को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? मरुद्भिद या जीरोफाइट। आप इसको ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, यदि पादप एपीफाइट्स अन्य पौधों पर क्या क्यों निर्भर रहते हैं? यांत्रिक सहारे के लिए। नेक्स्ट है, टिक और माइट किस जीव वंश से संबंधित है? किससे? मकड़ी वंश से। नेक्स्ट है, जुगनू की चमक किस एंजाइम के कारण होती है? तो किसके कारण होती है? ल्यूसो ल्यूसीफेरस के। अगला है, सन हिम्पे रेशे किससे प्राप्त किए जाते हैं? किससे प्राप्त किए जाते हैं? फ्लोएम से। अगला है, लेग हीमोग्लोबिन किसमें पाई जाती है? तो किसमें पाई जाती है? लेग्यूम मूल ग्रंथियों में। अगला है, डार्विन की पुस्तक on the origin of species कब प्रकाशित हुई? कब हुई थी? वर्ष अठारह सौ उनसठ में। ऑप्शन तो नहीं है इसमें, ऑप्शन के हिसाब से अगर होगा तो उसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, जैव विकास के पक्ष में किस स्रोत से प्रत्यक्ष प्रमाण प्राप्त होते हैं? तो किससे होते हैं? जीवाश्मों से। अगला क्वेश्चन है, जीवों के विकास एवोल्यूशन के संदर्भ में कौन सा अनुक्रमण सही है? तो कौन सा है? सैलेमेंडर, अजगर और कंगारू। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस किन कशेरुकी जीवों में कंकाल पूर्णतः अनुपस्थित होता है? किसमें होता है? सरीसृप यानी कि रेप्टिलिया में। अगला क्वेश्चन है, कॉकरोच और सिल्वर फिश में किस प्रकार का परिसंचरण तंत्र यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है? तो कौन सा पाया जाता है? खुला परिसंचरण तंत्र यानी कि ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। अगला क्वेश्चन है, स्तनपायी भ्रूण के उत्सर्जनीय उत्पाद किसके द्वारा बाहर उत्सर्जित किए जाते हैं? किसके द्वारा करते हैं? अपरा या प्लेसेंटा के द्वारा। चमगादड़ कैसा प्राणी है? नियंतापी यानी वॉर्म ब्लडेड। आपको इसे भी ध्यान रखना है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट दिया गया पहले तो विज्ञान की पैलेंटियोलॉजी की नामक शाखा के अंतर्गत जीवाश्म या फॉसिल का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा जो तेज गति से दौड़ सकता है परंतु उड़ नहीं सकता, कौन है? शुतुरमुर्ग, ऑस्ट्रिच। अगला पॉइंट है, नमक युक्त मिट्टी में उगने वाला पादप हेलोफाइट कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? हेलोफाइट। अगला है एंटमीबा, एंटमीबा हिस्टो हिस्टोलिटिका नामक परजीवी मानव के किस अंग में पाया जाता है? किसमें पाया जाता है? आंत में। नेक्स्ट है, लिग्निन नामक पदार्थ जमा रहता है, किसमें रहता है? जाइलम ऊतक में। अगला क्वेश्चन है, डीएनए संश्लेषण लेसन हिस्टोन प्रोटीन कोशिका चक्र के किस प्रवस्था में से बनती है? तो किससे बनती है? एस प्रवस्था से। आप इसको भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, वो जीव जिसका महत्व डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में किया जाता है, कौन सा होता है? डायटम। अगला क्वेश्चन है, पपीते का पीला किस कारण होता है? पपीता पीला किस कारण होता है? तो किसके होता है? कैरी, कैरिका जैंथिन की उपस्थिति के कारण। अगला है, पौधे में किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो पौधे के हल तने से क्या प्राप्त होती है? हल्दी। किस शैवाल में आयोडीन का निर्माण होता है? तो लिमिनेरिया नामक शैवाल से, भूरी शैवाल बोलते हैं जिसे। अगला है, वे जीवाणु जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिकों में परिवर्तन करते हैं क्या कहलाते हैं? तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु या नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। अगला क्वेश्चन है, अधिक नमक वाले अचार में जीवाणु जीवित क्यों नहीं रह पाते हैं? क्योंकि ये जीव द्रव्य कुंचित होकर मर जाते हैं। तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ कौन सा है? ग्लाइकोजन। अगला क्वेश्चन है, तालाबों और कुओं में किस जंतु को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? तो किसमें मिलती है? गैम्बोसिया मिश्र में। अगला है, बिस्फिनॉल जिसे हम बीपीए भी कहते हैं, ए क्या है? तो क्या है ये? खाद्य संश्लेषण सामग्री के विकास के लिए उपयोग में लाया जाने वाला रसायन। अगला पॉइंट दिया गया है, मृदा के प्रयोग के बिना केवल खनिज युक्त सहायता से पौधे उगने उगाने की विधि को हम क्या कहते हैं? हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रतिजैविकों यानी एंटीबायोटिक्स मुख्यतः प्राप्त की जाती है, किससे करते हैं? जीवाणुओं से। अगला क्वेश्चन है, यीस्ट कोशिका में कौन सा मुख्य विकर एंजाइम होता है? कौन सा होता है? जाइमेस। आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, जब एक ही जीन दो या दो से अधिक भिन्न लक्षणों के साथ को एक साथ नियंत्रित करती है तो इसे हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? बहुप्रभुता का नियम। अगला क्वेश्चन है, क्यूनिन किसकी छाल से प्राप्त होती है? तो किससे होती है? सिनकोना की। अगला क्वेश्चन है, मेंडल ने अपनी वंशगति नियमों रूल्स ऑफ हेरिडिटी को प्रतिपादित करने में किस पौधे का प्रयोग किया? किसका किया था? गार्डन पी यानी कि मटर का। अगला पॉइंट है, ग्रेगर जॉन मेंडल 1822 से अठारह सौ चौरासी ईस्वी को आधुनिक आनुवंशिकी का जनक या फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स कहा जाता है, ध्यान रखना है। अगला है, सूखा सहिष्णुता संबंधित हार्मोन है कौन सा? इबिसिसिक अम्ल। आप इसको भी ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट आपको दिया गया है, अधिकांश एंजाइम विकर किस ताप पर सर्वाधिक सक्रिय होते हैं? तो 20 से 35 डिग्री सेल्सियस के मध्य। नेक्स्ट पॉइंट है, सीप, घोंघा, स्क्विड, कौड़ी, ऑक्टोपस, कटलफिश आदि मोलस्का संघ यानी कि फाइलम मोलस्का की प्रमुख जीव हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कोशिका के बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी कि सेल के बारे में। तो सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है, जैव कोशिका के किस कोशिकांग को ऊर्जा घर यानी पावर ऑफ हाउस कहते हैं? किसे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को। नेक्स्ट पॉइंट है, हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाले पथ के नाम हम क्या कहते हैं? क्रेब्स चक्र। अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मा झिल्ली किन पदार्थों से बनी होती है? किससे बनी होती है? प्रोटीन और लिपिड से। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग में लसीका कोशिकाएं लिम्फोसाइट सेल पाई जाती हैं? तो किसमें पाई जाती है? पीलिया या स्प्लीन में। अगला क्वेश्चन है, किस जीव से लिंग गुणसूत्र यानी सेक्स क्रोमोसोम नहीं पाए जाते हैं? किसमें नहीं पाए जाते हैं? छिपकली में। अगला क्वेश्चन है, जंतु कोशिका में अनुपस्थित होती है तो क्या होती है? कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल। नेक्स्ट है, पीत पिंड कॉर्पस ल्यूटियम कहाँ पाई जाती है? कहाँ पाई जाती है? अंडाशय यानी कि ओवेरी में। आपको इसे भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपको दिया गया है, प्रक्रमित कोशिका मृत्यु प्रोग्राम्ड सेल डेथ के कोशिकीय और अंडकीय नियंत्रण को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? ऑप्टाटिसिस। नेक्स्ट है, केंद्रक या न्यूक्लियस के अंतर्गत कोशिका में किस कोशिकांग में डीएनए उपस्थित होता है? किसमें होता है? हरित लवक तथा माइटोकॉन्ड्रिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस कोशिका को पाचन की थैली कहते हैं? किसे कहते हैं? लाइसोसोम को। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के किस ऊतक यानी टिश्यूओं के जन्म के पश्चात कोशिका विभाजन नहीं होती? किसकी नहीं होती? तंत्रिका ऊतक की। नेक्स्ट है, कौन सा भाग पादप तथा जंतु कोशिका में पाया जाता है? तो कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य, केंद्रक। अगला है, हाइपरप्लासिया का अर्थ क्या होता है? तो कोशिका के आकार में वृद्धि का होना क्या कहलाता है? हाइपरप्लासिया। अगला क्वेश्चन है, जीन शब्द सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किया? तो किसने किया था? जॉनसन ने। नेक्स्ट है, रिवर्स प्रतिलेखन यानी रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की खोज किसने की? तो किसने की थी? टेमिन एवं बाल्टीमोर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक युग्म जीन दूसरे जीन दूसरी इकाई के प्रभाव को छुपाता है तो वो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? प्रभाविता। आप इसको भी ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कोशिका की जीवित अंश जीवद्रव्य कहलाता है, ये किससे मिलकर बनता है? तो कोशिका द्रव्य कहलाता है और केंद्रक तथा केंद्रक द्रव्य से। अगला है, कौन सा कोशिकांग प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करता है? तो कौन करता है? राइबोसोम। मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? छियालीस। इजी है। कौन सा तत्व पौधों की कोशिका भित्ति या सेल वॉल की संरचना का घटक है? कौन है? कैल्शियम।
नेक्स्ट है, सबसे छोटी जीवित कोशिका है कौन सी है? माइकोप्लाज्मा। अगला क्वेश्चन है, किसे जैव जीवन की भौतिक आधार माना जाता है? किसे मानते हैं? जीव द्रव को। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कोशिकांग केवल वनस्पति कोशिका में ही उपस्थित होता है? कौन होता है? हरित लवक। नेक्स्ट है, दुनाम पद्धति के जन्मदाता कौन है? Carolus Linnaeus. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, दो कोशिकाओं के मध्य पदार्थों के आवागमन किसके माध्यम से होता है? किसके माध्यम से होता है? जीव द्रव्य तंतु के द्वारा। तो आप इसे ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, किस तत्व की कोशिकाओं में एकत्रित होने से रंध्र खुल जाते हैं? तो किसके? पोटेशियम के। अगला क्वेश्चन है, ट्रैफिक पुलिस की संज्ञा किस कोशिकांग को प्रदान की जाती है? किसे की जाती है? गोल्जी कॉय को। अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? तो किसकी बनी है? लाइपोप्रोटीन की। अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मा झिल्ली की संरचना का you, unit membrane model किसने दिया था? किसने दिया था? रॉबर्टसन ने उन्नीस सौ उनसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका भित्ति कोशिका भित्ति होती है परागम। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे छोटी कोशिका माइक्रोप्लाज्मा गैलीस्पेक्टम। विश्व की सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका सेरिबेलम की ग्रैन्यूल सेल। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका अंडाणु केवल स्त्रियों में। मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका न्यूरॉन। पुरुषों की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? शुक्राणु, स्पर्म। सबसे बड़ी पादप कोशिका कालेम्पो टैक्सीफोलिया, आप इसको भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट दिया गया है आपको, पुरुषों के शुक्राणु तथा महिलाओं के अंडाणुओं के निषेचन की क्रिया को क्रिया अंड अंडवाहिनी यानी ओविडक्ट से में संपन्न होती है, आप इसको ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स, यह था Ncert Saar Sangrah बुक का बायोलॉजी का lecture number one. I hope आपको ये पसंद आया होगा। पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह से हम पूरी बुक को ख़त्म करेंगे। फिजिक्स और केमिस्ट्री हो चुका है और बायोलॉजी भी जल्द से जल्द ख़त्म कर देंगे। उसके बाद हम स्टैटिक gk स्टार्ट करेंगे और बाकी बची हुई बुक को जल्द से जल्द कराएंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।